नमस्कार दोस्तों, Jaiwal point के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। देखिए हमारी हिस्ट्री की क्विज क्लासेस हैं। हिस्ट्री में आप सभी को इन क्वेश्चनों के आंसर देने हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं, ठीक है। अभी हमारी ये ऑफलाइन क्लासेस है, जल्दी हम इसको लाइव क्लासेस में भी कन्वर्ट करेंगे जैसे आप लोगों का रिस्पॉन्स होगा, ठीक है दोस्तों। तो इसमें हिस्ट्री क्विज़ है, सारे सब्जेक्ट्स की क्विज़ हम कराएंगे। काफ़ी फ़ायदेमंद हो गया आपके, क्योंकि आपका ने सिलेबस कंप्लीट कर रखा होगा तो रिवीजन भी ज़रूरी है, और नहीं भी किया होगा तो यहाँ से भी आपके कम से कम 80% जो है मैं बिना सिलेबस कवर कराए ही क्वेश्चन क्लियर हो जाएंगे। चलिए पहला क्वेश्चन है कि आर्यों का प्रमुख भोजन क्या था। देखिए वैदिक आर्यों का प्रमुख भोजन क्या था और आर्य का अर्थ क्या होता है, ठीक है। आर्य में जो वेद थे, वेद का अर्थ क्या होता है, ये भी क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। तो वेद का अर्थ ज्ञान होता है। और वैदिक आर्यों का प्रमुख भोजन क्या था? जौ या चावल, दूध और इसके उत्पाद, चावल और दाल, सब्जी और फल। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक है दोस्तों, दूध और इसके उत्पाद। तो वैदिक आर्यों का जो प्रमुख भोजन था वो वैदिक दूध और उसके उत्पाद था। अगर हम वैदिक काल की बात करें तो वैदिक काल के अंदर आपका चावल और नमक, चावल और नमक का कहीं पर भी कोई जिक्र नहीं है वैदिक काल के अंदर। अगला क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन कि कौन सा अन्न मनुष्य द्वारा सबसे पहले प्रयोग में लाया गया था। तो कौन सा अन्न मनुष्य के द्वारा सबसे पहले प्रयोग में लाया गया था? जौ, राई, जई या गेहूं। तो जब सबसे पहले मनुष्य ने जिसका उपयोग किया था उस अन्न का नाम है जौ। जौ को सबसे पहले मनुष्य के द्वारा लाया गया था और जौ को हम यौ भी बोलते हैं, ठीक है। तो जौ जो है सबसे पहले मनुष्य के द्वारा उपयोग में लाया गया था। अगला क्वेश्चन है कि वैदिक युग में राजा अपनी जनता से कर वसूल करते थे, उसे क्या कहा जाता था? ठीक है, जो वैदिक युग में राजा अपनी जनता से कर वसूल करते थे उसे क्या कहा जाता था, ये बताना है आपको। बलि, विदत्त, वर्मन या कर। तो जिसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, बलि। बलि जो है वो राजाओं के द्वारा कर वसूल किया जाता था वैदिक युग में, और जो इसको इकट्ठा करता था उस अधिकारी को बोलते थे भागदूत। भागदूत ये उस अधिकारी को का नाम को कहा जाता था जो इस कर को वसूल करता था। चलिए अगला क्वेश्चन है, आरंभिक काल में वर्ण व्यवस्था किस पर आधारित थी? शिक्षा पर, व्यवसाय पर, जन्म पर या फिर आपका प्रतिभा पर। तो आरंभिक काल में आपको बताना है कि वर्ण व्यवस्था किस पर आधारित थी, ठीक है। चलिए शिक्षा पर आधारित थी या व्यवसाय पर आधारित थी, जन्म पर आधारित थी या प्रतिभा पर आधारित थी? तो जो इसका राइट आंसर है वो था व्यवसाय पर। देखिए, चार वर्ण में हमने जातियों को इसमें बांटा गया था, ब्राह्मण, क्षत्रिय क्षत्रिय, शूद्र और वैश्य। इनके जो व्यवसाय थे ना, उनके आधार पर इन्हें बांटा गया था, ठीक है। ये चार जातियों में बांटे गए थे कि जो पूजा पाठ करेगा वो ब्राह्मण, जो इस तरीके के काम करेगा, ठीक है। तो इन चार वर्णों में बांटा गया था। तो व्यवसाय के आधार पर ही पहले जो जो लोग जिस काम को करता था उसी के आधार पर उसकी जाति रखी जाती थी। तो जाति जो है वो इसमें जो वर्ण व्यवस्था था वो उनके व्यवसाय के आधार पर आधार आधारित था, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पाँच, गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है? आयुर्वेद, ऋग्वेद, सामवेद या यजुर्वेद? तो गाय गायत्री मंत्र बताना है कहाँ से लिया गया है। देखिए, गायत्री मंत्र लिया गया है ऋग्वेद से, ठीक है। गायत्री मंत्र लिया गया है ऋग्वेद से। गायत्री मंत्र की आपसे रचना पूछे किसने की थी, तो वो की थी विश्वामित्र जी ने। गायत्री मंत्र की रचना विश्वामित्र ने की थी, ठीक है। गायत्री मंत्र लिया गया था ऋग्वेद से और रचना की गई थी विश्वामित्र ने। एक क्वेश्चन है यहाँ से आप उसका जवाब दीजिएगा कि सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है। ये भी काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है कि सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है, इसका आंसर कमेंट करिएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, गौतम बुद्ध का जन्म किस का गौतम बुद्ध का जन्म स्थान किसके द्वारा अंकित किया जाता है? देखिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, खास करके इस क्वेश्चन का ही आंसर कुछ लोगों को नहीं पता होगा। तो गौतम बुद्ध का जन्म स्थान किसके द्वारा अंकित किया जाता है? रुम्मिनदेई स्तंभ, मूर्ति, पीपल वर्क्स या बौद्ध मठ? तो जो इसके जन्म के बारे में जिक्र किया गया है ना दोस्तों, वो किया गया है रुमनी रुम्मिनदेई स्तंभ में, और ये स्तंभ है अशोक मौर्य का, ठीक है। अशोक का ये स्तंभ है रुम्मिनदेई स्तंभ, और इसमें जो है गौतम बुद्ध के जन्म का जिक्र किया गया है। अगला क्वेश्चन है कि बुद्ध को प्रबोध कहाँ प्राप्त हुआ था? देखिए प्रबोध का मतलब क्या है, सबसे पहले तो यही जानना होगा। अगर यहीं पर आपको पता चल गया तो आंसर बिल्कुल ईजी हो जाएगा। प्रबोध का मतलब है ज्ञान, यानी कि बुद्ध को ज्ञान कहाँ पर प्राप्त हुआ था? सारनाथ, बोधगया, कपिलवस्तु या राजगृह? तो राइट आंसर जो है इसका आप सभी को पता ही चला गया चल गया होगा, बोधगया, ठीक है। सारनाथ, सारनाथ में उसने अपना प्रथम उपदेश दिया था। और राजगृह बताना है आपको किसकी राजधानी थी। जैसे आपने सोलह जनपद पढ़े होंगे तो राजगृह आपको बताना है कि राजगृह किस राज्य की राजधानी थी उस टाइम पर सोलह जनपद में। अगला क्वेश्चन है, प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ आयोजित हुई थी? वैशाली, कश्मीर, राजगृह या पाटलिपुत्र? तो प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ आयोजित हुई थी ये आपको बताना है। वैशाली में हुई थी, कश्मीर में हुई थी या फिर राजगृह में हुई थी?
देखिए जो पहली आपकी जो पहली बौद्ध संगति थी वो कहाँ हुई थी? राजगृह के अंदर, ठीक है। राजगृह में पहली वो राज जो आपकी बौद्ध संगति थी वो हुई थी। पाटलिपुत्र में आपकी कौन सी हुई थी ये बताना है और किसके टाइम पर हुई थी, ठीक है। जितना आप इसके बारे में बता सकते हो उतना लिखिएगा कमेंट में। बौद्ध संगति के बारे में आप पढ़िएगा अच्छे से और सारी जानकारी कमेंट में करिएगा। निम्न में से कौन सा शासक बुद्ध के समकालीन नहीं था? बुद्ध के समकालीन बताना है आपको कौन सा शासक नहीं था। उदयन, बिंबिसार, अजातशत्रु या महापद्मानंद, ठीक है। तो निम्न में से कौन सा शासक बुद्ध के समकालीन नहीं था? तो देखिए उदयन समकालीन था, बिंबिसार था, अजातशत्रु था, महापद्मानंद ये आपका गौतम बुद्ध के समकालीन नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज की क्लास में दस ही क्वेश्चन रखेंगे। लास्ट क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म गौतम बुद्ध की मृत्यु कब हुई थी? इनके पीछे ईसा पूर्व भी है, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, चार सौ अड़तीस ईसा पूर्व, चार सौ तिरपन ईसा पूर्व, चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व। तो गौतम बुद्ध की जो मृत्यु हुई थी दोस्तों वो हुई थी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में और कहाँ पर हुई थी? कुशीनगर, कुशीनगर, ठीक है, कुशीनगर हुई थी। कुशीनगर के को आपको बताना है कि कुशीनगर जो है किस राज्य के अंदर पड़ता है, अब वर्तमान में कुशीनगर कहाँ पर है। दूसरा जो गौतम बुद्ध की जो मृत्यु हुई थी इसे कहा गया था महापरिनिवारण, ठीक है, महापरिनिर्वाण, महापरिनिर्वाण। गौतम बुद्ध की यानी कि इनका शरीर पूरा हो गया, महापरिनिर्वाण कहा गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में अगले और क्वेश्चन होंगे, सभी जितने भी सब्जेक्ट हैं जीके के सबकी क्विज इस चैनल के माध्यम से की जाएगी, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, पसंद आई हो तो लाइक भी जरूर करिएगा। धन्यवाद दोस्तों।